हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art YouTube channel पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है LiteSpeed cache WordPress settings. तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि LiteSpeed cache plugin को कैसे इंस्टॉल करते हैं और उसमें हमें क्या-क्या सेटिंग्स रखनी है। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक वेब होस्टिंग का डिस्काउंट लिंक मिलेगा, जहां से परचेस करने पर आपको मिलेगा टोटल 80% का डिस्काउंट। तो आप डायरेक्टली जाकर परचेस कर सकते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम LiteSpeed Cache plugin को इंस्टॉल कर सकते हैं और उसका कंप्लीट सेटअप कैसे किया जाता है, सारी सेटिंग्स क्या रखनी होती है हमें, ताकि आपको सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस जो है अपने साइट की देखने को मिले। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर हमने एक ब्लॉग साइट बनाया हुआ है, तो ये देख सकते हैं ये एक ब्लॉग है जो कि हमने ओशन डब्ल्यूपी थीम का यूज करके बनाया हुआ है। ठीक है, और इस वीडियो में जो हमारी वेबसाइट है ये होस्टेड है वर्पेक्स पे। ठीक है, तो वर्पेक्स का जो डिस्काउंट लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप उस लिंक के थ्रू परचेस करते हैं तो आपको मिलेगा वेब होस्टिंग पे 90% का डिस्काउंट। ठीक है, तो गाइस लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्टली आके परचेस कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया सेल चल रही है अभी, ब्लैक फ्राइडे सेल, और उसके बाद अभी फिलहाल जो है हमारा साइबर वीक चल रहा है। ठीक है, तो ये जब वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी साइबर वीक चल रहा है, तो यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम LiteSpeed Cache plugin को इंस्टॉल करेंगे, तो उसके लिए हम जाएंगे प्लगइन्स में और ऐड न्यू प्लगइन पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको सर्च करना है LiteSpeed Cache. ओके, तो यहाँ पे ये जो हमारा पहला प्लगइन यहाँ आएगा वो होगा LiteSpeed Cache. ठीक है, आप देख सकते हो 4 मिलियन प्लस एक्टिव इंस्टॉलेशन, सबसे ज्यादा इंस्टॉलेशंस LiteSpeed Cache का है। ठीक है, पिछले वीडियो में हमने WP super cache का वीडियो बनाया था, तो उसमें मैंने बोला था कि मैं यूज करता हूँ LiteSpeed Cache. ठीक है, तो LiteSpeed Cache पे ये कंप्लीट वीडियो रहने वाला है। तो चलिए अब हम इंस्टॉल now पर क्लिक कर देंगे। अब हम इसको एक्टिवेट कर लेंगे। ओके, तो हमने यहाँ पे इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लिया है। ठीक है, तो चलिए ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो LiteSpeed Cache है और यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन आया था और यहाँ पर भी आप देख सकते हो सेटिंग्स है और इसके अंदर आपको LiteSpeed Cache का ऑप्शन मिलता है और इधर भी आपको डायरेक्टली मिल जाएगा। तो हम LiteSpeed Cache पे क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हो image optimization, page optimization, CDN bandwidth और लो क्वालिटी इमेज प्लेस होल्डर, ये चारों जो है आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, अभी कोई डाटा नहीं है हमारे पास क्योंकि हमारी साइट एकदम बिल्कुल नहीं है और इसके अलावा अभी के अभी हमने इस प्लगइन को इंस्टॉल किया तो हमारे पास यहाँ पे फिलहाल कोई भी डाटा नहीं है। ठीक है, जैसे जैसे हम इमेजेस को ऑप्टिमाइज करेंगे, जैसे जैसे हम आगे काम करते जाएंगे, ये जो चीजें हैं वो फिल होती जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है डैशबोर्ड में, अगर आप देखो तो कैश स्टेटस, ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है, ये देखिए LiteSpeed Cache है और यहाँ पर पर्ज ऑल। अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आपका कैशे क्लियर हो जाता है। तो ये देखिए मैं अभी क्लिक कर देता हूँ और ये हमारा पूरा साइट को पर्ज कर लिया, ठीक है, और पर्ज ऑल कैशेस सक्सेसफुली। अब क्या होता है, जब हम LiteSpeed Cache को यूज करते हैं तो हमें एक सीडीएन मिलता है, सीडीएन का नाम होता है क्विक सीडीएन, ठीक है। तो आप अगर लाइट स्पीड सर्वर पे काम कर रहे हो, ठीक है, या फिर LiteSpeed Cache अगर आप इंस्टॉल करते हो, आपको हमेशा जो है एक सीडीएन देखने को मिलेगा, वो है क्विक सीडीएन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सीडीएन है, ठीक है। इस पूरे सीडीएन को आप बैठ के सेटअप कर सकते हो, ठीक है। हालांकि इस कैशे प्लगइन के अंदर सीडीएन का कोई बहुत बड़ा रोल तो नहीं है, ठीक है, तो इसीलिए ये एक अलग टॉपिक में कवर करेंगे क्योंकि सीडीएन हमारे लिए यहाँ पे ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं सकता। लेकिन हाँ, आप एक बार इस सीडीएन को ऑन जरूर रख देना, ठीक है। ये मिनिमम चीज है जो आपको करना है, जो कि सेव चेंजेस में हम क्लिक कर देंगे। इससे क्या होगा, आपकी साइट की जो स्पीड रहेगी वो वर्ल्ड वाइड बहुत ही कमाल की रहेगी, ठीक है। क्योंकि इससे होता है कि सीडीएन क्या करता है, दुनिया भर के जितने भी आपके सर्वर्स रहने वाले हैं उन सभी सर्वर्स में आपके वेबसाइट के कैशे कॉपी को रख देगा। इससे क्या होगा कि दुनिया के किसी भी लोकेशन पर बैठ के कोई भी यूजर अगर आपके साइट को ओपन करता है, उस यूजर के नजदीकी लोकेशन में जो सर्वर है वहां से आपका जो कैशे कॉपी है उसको उठा के उसके desktop, laptop, mobile screen, tablet जो भी वो यूज कर रहा है उस पर डिस्प्ले कराया जाता है, ठीक है। तो मेन सर्वर तक रिक्वेस्ट आने में जो टाइम लगता है वो नहीं लगेगा क्योंकि सबसे नजदीकी सर्वर में रिक्वेस्ट जाती है, तो इसलिए सीडीएन जो है हमारा काम आता है यहाँ पे, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो है you will need to set domain key to use the online services, ये पूरा जो सेटअप है ये क्या करते हैं हम सीडीएन को सेटअप करने के लिए, ठीक है। तो ये जो चीज है अगर आप कर, अगर आप करना चाहते हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं उसके अंदर आपको इसका पूरा सेटअप करके दिखा दूंगा, ठीक है। अब इमेज ऑप्टिमाइजेशन का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, ठीक है। आप कोई भी इमेज ऑप्टिमाइज करना चाहते हो तो यहाँ से आपको इमेज ऑप्टिमाइजेशन ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर जब भी आप कोई भी एक इमेज अपलोड करते हो तो उसके क्या है पूरे आठ से नौ वर्जन होते हैं, ठीक है। आप एक इमेज अपलोड करते हो लेकिन वेबसाइट क्या करता है वो उसके नौ हिस्सों में उसको डिवाइड करता है, ठीक है। तो जब इसको कंप्रेस किया जाएगा तब भी नौ हिस्सों में कंप्रेस किया जाएगा, तो ये सारा का सारा जो है यहाँ पे कंप्रेशन ये ऑटोमेटिक ये करता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो auto request cron, auto pull cron, ये सारी जो सेटिंग्स है यहाँ पर आपको इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करना है, ठीक है। ऑप्टिमाइज लॉसलेसली इसको आपको ऑन करना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपका इमेज कंप्रेस तो होगा लेकिन आपके इमेज को जब कंप्रेस करेंगे उसकी क्वालिटी जो है उसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये सेटिंग करनी है यहाँ पे, और उसके अलावा आपको कुछ भी चेंज नहीं करना और आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आप और ज्यादा एक्स्ट्रा ऑप्टिमाइज करना चाहते हो, हालांकि मैं ज्यादा रिकमेंड नहीं करता हूं, लेकिन आजकल क्या वेबपी फाइल्स का ज्यादा यूज किया जाता है। अगर आप और ज्यादा ऑप्टिमाइज करना चाहते हो तो इसको वेबपी का यूज कर सकते हो, लेकिन मैं पर्सनली इतना ज्यादा पसंद नहीं करता हूं जब तक कि मैं न्यूज वेबसाइट पे काम नहीं कर रहा हूं। अगर एक, मैं एक न्यूज ब्लॉग क्रिएट कर रहा हूं तो उस केस में वेबपी का यूज करता हूं क्योंकि उसमें इमेजेस बहुत लगते हैं, बहुत ज्यादा इमेजेस लगते हैं, ठीक है। तो उस केस में वेबपी कर देता हूँ, बाकी कभी भी मैं अपने साइट में वेबपी का यूज नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे हालांकि वेबपी टॉप क्वालिटी इमेजेस बनाती है और वो भी कंप्रेस साइज में, लेकिन फिर भी मुझे क्या है जेपीजी ज्यादा पसंद है, ठीक है। पर्सनल चॉइस है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा पेज ऑप्टिमाइजेशन आपको यहाँ मिल जाता है।
यहाँ पर सीएसएस मिनिफाई करना है तो हमें इसे ऑन कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपका जो भी सीएसएस फाइल्स जो रहती है उसको हमने मिनिफाई कर दिया है, ठीक है। जावास्क्रिप्ट मिनिफाई करना है, इसको भी हमें ऑन कर देना है। एचटीएमएल मिनिफाई करना है, इसको ऑन कर देना है, ठीक है। और लेजी लोड इमेजेस इसको हम ऑन कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये सब चीजें क्या करती है आपकी वेबसाइट की स्पीड को बढ़ा देती है, ठीक है। बाकी व्यू पोर्ट इमेजेस जरूरी नहीं है और आगे की चीजें जो है इंपॉर्टेंट नहीं है, तो हम इसको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे, इसको भी सेव चेंजेस, सेव, सेव और सीएसएस को भी सेव चेंजेस। ये सेटिंग आपको करनी है, बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इससे आपकी वेबसाइट की स्पीड बहुत ज्यादा इंप्रूव होने वाली है, ठीक है। तो बाकी सारी चीजें में अब कुछ कुछ भी नहीं करना, ये हमारा कंप्लीट सेटअप था जो हमने यहाँ पे कर दिया है, ठीक है। अब आप धीरे धीरे जैसे जैसे इमेजेस अपलोड करोगे वो जो है ऑटोमेटिकली कंप्रेस होता रहेगा। हमने सारी सेटिंग कर दी है तो हम ये जो चीज है ये कर सकते हैं, ठीक है। अभी फिलहाल हमारे साइट पे कोई इमेजेस नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो हमारा जो कंप्रेशन है वो बिल्कुल ऐसा बता रहा है। जैसे जैसे आप इमेजेस अपलोड करते जाओगे वैसे वैसे ये चीजें जो कंप्रेस करता रहेगा और आपको बताएगा कि इमेज कितना कंप्रेस किया हुआ है, कितने इमेजेस कंप्रेस करना बाकी है, सब कुछ यहाँ बताएगा। सीडीएन बैंडविड्थ कितना यूज हुआ है, सारी चीजें यहाँ बताता है। पेज ऑप्टिमाइजेशन मैंने आपको कहा था, एचटीएमएल, जावास्क्रिप्ट और सीएसएस और मीडिया सेटिंग में लेजी लोड, इन सबको ऑन करने से कितना आपका साइट जो आपके जो वेबसाइट की जो स्पेस है कितना सेव किया है वो सब कुछ इस डैशबोर्ड के अंदर आपको यहाँ पे बताता जाएगा। तो आप देख सक देख पाओगे कि अगर आप इस प्लगइन का यूज नहीं करते तो आपके साइट पे कितना लोड पड़ता है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये हमारा कंप्लीट ट्यूटोरियल था LiteSpeed Cache का। अगर आपको यहाँ पे सीडीएन पर एक अलग से वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उस पर एक अलग से वीडियो क्रिएट कर दूंगा और उसके बाद उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे भी दूंगा, ठीक है। और अगर आप एक वेब होस्टिंग परचेस करना चाहते हो अपने ब्लॉग के लिए, अपने बिजनेस वेबसाइट के लिए या फिर ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। इस लिंक के थ्रू जाके परचेस करना आपको मिलेगा टोटल 90% का डिस्काउंट और साथ में आपको मिलेगा फ्री डोमेन भी, ठीक है। डेली बैकअप, सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाती है, तो आप डायरेक्टली जाके वहां से परचेस कर सकते हो, ठीक है गाइस। तो उम्मीद है कि सारी चीजें क्लियर हो गई। फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ लेना और इसके अलावा वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आगे में कोई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।